वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, तो GEOGRAPHY के सेकंड लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। GEOGRAPHY के PYQ देखना हम लोग RO/ARO के लिए UPPCS में जितने भी आए हुए हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट। चलिए क्वेश्चन 11 कह रहा है कि जैव मंडल बताना है और अवस्थिति कि कौन सा जैव मंडल कहाँ है। जैव मंडल आई होप आपको पता होगा, बायोस्फीयर रिजर्व मतलब जहाँ पे जैव मंडल में रिजर्व मतलब प्रोटेक्ट करा जाता है जानवरों को। फिर उसमें कुछ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ भी अलाउ होती हैं, जैसे बफर जोन है ना, ये सब आई होप आपने पढ़ा होगा। तो सिमलीपाल बहुत फेमस है उड़ीसा में, आपने सुना होगा सिमलीपाल, ठीक है। नंदा देवी ज़रूर सुना होगा उत्तराखंड में। तो मैचिंग के लिए ए का 4, सी में 1 ढूंढिए कहाँ है। तो देखिए ए में 4 दिखा आपको, ए में भी बी में भी, तो ऑप्शन चलो फंसा यहाँ। पर नंदा देवी उत्तराखंड में है तो ये तो देखो सी में दिख रहा है ना सिर्फ, तो ऑप्शन बी हो जाएगा, है। मतलब आपको दो याद होगा और दो मोस्ट फ्रीक्वेंट है, ये सबको याद ही होंगे आई होप, ठीक है। तो इसका ऑप्शन बी हो जाएगा। मतलब अगर पूछ ले पचमढ़ी कहाँ पे है, तो पचमढ़ी कहाँ पे है बताओगे आप, ठीक है, तो उत्तर प्रदेश हो जाएगा। नौकरेक, नौकरेक आपका मेघालय हो जाएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारत में प्रथम नगर निगम की स्थापना की गई थी? भारत में प्रथम नगर निगम 1687 में मद्रास में बनाया गया था, याद रखिएगा 1687 मद्रास। क्वेश्चन 14 मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था, अगर आपको याद हो, लास्ट लेक्चर देखा हो तो ज़रा इसको ट्राई करो, ठीक है, कौन सा है, मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था। सो दोस्तों क्वेश्चन 12 कह रहा है नीचे दिए कथनों में से अभिकथन और कारण समझना है, ठीक है। तो अभिकथन है, तीस्ता नदी पहले गंगा की सहायक नदी थी, आजकल वह ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। तो जी हाँ, ये सही है। तीस्ता देखिए सिक्किम, पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में बहती है। पहले ये गंगा की ट्रिब्यूटरी थी, मतलब उसकी सहायक नदी थी। अब उसका कोर्स चेंज हो जाने की वजह से ये बन गई है ब्रह्मपुत्रा की सहायक नदी। अब कारण कह रहा है क्या ये है कि नदी अपहरण हिमालय की नदियों का एक प्रमुख गुण है। तो ये बिल्कुल सही जवाब है, कारण बिल्कुल सही। क्यों? तो देखो हिमालय की नदियां जो होती हैं वो दूस नदी अपहरण समझो क्या है, जो अपहरण का मतलब क्या होता है, किसी को उठा ले जाना। जो हिमालय की नदियाँ होती हैं वो इतनी बड़ी होती हैं, इतनी वास्ट होती हैं कि वो उनका कोर्स चेंज कर देती हैं, दूसरी नदी को भी अपनी में समाहित कर देती हैं या उसका कोर्स को डाइवर्स कर देती हैं ना। तो ये बिल्कुल सही है।
क्वेश्चन सोलह कह रहा है, सोकोत्रा द्वीप के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो देखिए सोकोत्रा द्वीप ये न्यूज़ में था जब RO/ARO का एग्ज़ाम हुआ था, एक शिप क्रैश हुई थी शायद वहाँ पे तब, है ना। तो जो न्यूज़ में हो कंट्री, वो मैं मैप में शॉर्ट्स के थ्रू बताता हूँ, उसको ज़रूर एक देख लिया करो, ठीक है। शॉर्ट्स में मैप ज़रूर मैं करा देता हूँ एक, जो भी कंट्री न्यूज़ में होती है। तो सोकोत्रा कह रहा है द्वीप कहाँ है? यह ओमान का एक द्वीप है जो अरब सागर में स्थित है, सबसे पहली बात। दूसरा, इसे 2008 में यूनेस्को द्वारा विश्व प्राकृतिक विरासत स्थल के रूप में नामांकित किया गया था। तो ये बिल्कुल सही है, क्योंकि ये द्वीप ओमान में नहीं है, येमान का है, ठीक है। हिंद महासागर में है, अरब सागर में नहीं है, ये भी याद रखना है आपको। ये मैप है इसका, देख लीजिए, ठीक है। तो जो न्यूज़ में हो मैप ज़रूर देखो, GEOGRAPHY ऐसी ही आती है। क्वेश्चन सत्रह कह रहा है स्टैचू ऑफ पीस भारत के किस राज्य में है? तो ये भी करंट अफेयर्स का क्वेश्चन था। स्टैचू ऑफ पीस का राजस्थान में उद्घाटन किया गया था, एक सौ इक्यावन फीट ऊंची मूर्ति थी, अष्टधातु की बनी, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, राजस्थान गुजरात करंट अफेयर्स में था ये। अठारह कह रहा है उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सा जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा है? तो सबसे छोटा जिला उत्तर प्रदेश में याद रखना हापुड़ है। अब छोटा पूछेगा तो बड़ा भी पूछ सकता है आपकी। सबसे बड़ा कौन सा है? लखीमपुर खीरी है। ये मैंने उत्तर प्रदेश जीके में कराया हुआ है। सबसे बड़ा लखीमपुर, सबसे छोटा हापुड़, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन बाईस कह रहा है इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो देखो हुंडरू प्रपात ये सुवर्णरेखा नदी पे है, बिल्कुल सही है। चचाई प्रपात बीहड़ नदी पे है, ये भी सही है। धुआंधार प्रपात नर्मदा नदी, ये भी सही है, सुना भी होगा इसके बारे में आपने। बूढ़ा घाघ प्रपात, ठीक है, जिसको लोधा लोध प्रपात भी बोलते हैं, जो कि झारखंड में है, बूढ़ी नदी पे, ये कांची नदी पे नहीं है, ठीक है। तो GEOGRAPHY के क्वेश्चन मेरे भाई देख लो, टफ आते हैं RO/ARO में, इसको अच्छे से करना पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन बीस कह रहे हैं नोबी और कांतो मैदान निम्नलिखित में से किस देश में है? तो नाम से ही देखो पता चल रहा है, बड़ा कंफ्यूजिंग है, पर उत्तर कोरिया, दक्षिण कोरिया, जापान, चीन, ऐसे नाम है। तो नोबी और कांतो मैदान ये करंट अफेयर्स में थे पिछली बार, तो ये जापान में है। कहाँ है? जापान में, ठीक है। GEOGRAPHY का एनालिसिस देखो PYQ का यही है, आपको भी ये पता चल जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। करंट स्पेसिफिक GEOGRAPHY में ज़्यादा आते हैं, ठीक है, मैप बेस। जो भी न्यूज़ में इस टाइम इसराइल, वेनेजुएला न्यूज़ में आया, टर्की न्यूज़ में आया, ईरान न्यूज़ में है, उसके बॉर्डर क्या है, आसपास कौन सा सी है, ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट है। और ये मैं सब शॉर्ट्स के थ्रू करा देता हूँ, चेक कर लिया करो, ठीक है। चलो, निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप कैरेबियन सागर में अवस्थित नहीं है? ग्रेनाडा, मोंटारसरेटा, मडीरा, एंगुइला। देख रहे हो कितने खतरनाक क्वेश्चन है, सुने भी नहीं होंगे, बाउंस मार रहा होगा, है ना। तो इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, अब बिल्कुल इसको अवॉइड नहीं कर सकते, ठीक है। तो मेडीरा आइलैंड देखो, ये अफ्रीका और ये यूरोप के बगल में जो मैप में दिख रहा है आपको, यहाँ पे है, मेडिटेरेनियन सी के इस तरफ, यानी अटलांटिक ओशन में ये। बाकी ग्रेनाडा, मोंटासरेटा, एंगुइला, ये सब कैरेबियन सी में, ठीक है, तो याद रखना। चलो क्वेश्चन इक्कीस देखते हैं। पर्वत मतलब माउंट एवरेस्ट है, ये ज्वालामुखी और किस देश में, ये बताना है। तो ये भी शॉर्ट्स के थ्रू मैंने कराए हुए हैं, चेक कर सकते हो आप। माउंट रैनर कहाँ है? तो माउंट रैनर जो है आपका, ये यूएसए में है। कहाँ पे है? यूएसए में। माउंट एटना ये बहुत फेमस है, कई बार सुना भी होगा आपने, माउंट एटना से इटली, माउंट एटना इटली, ठीक। माउंट पेरीकुटीन, ये माउंट पेरीकुटीन जो है ये आपका मैक्सिको में मिलेगा, ठीक है। और माउंट एपो ये फिलीपींस में है। कहाँ है? फिलीपींस। इंपॉर्टेंट है ये, बहुत बार आया है, इसको रट लो, है ना, आ सकता है ये फिर से, मुझे लगता है ऐसा, तो इसको अच्छे से कर लो क्योंकि ज़्यादा वॉल्केनिक माउंटेन्स हैं नहीं। क्वेश्चन पच्चीस फिर से कह रहा है भारत के राज्य और उनकी ऊंची चोटियाँ, ये बताइए। तमिलनाडु की सबसे ऊंची चोटी वो डोडा बेटा चोटी जो कि वेस्टर्न घाट में है, सुना होगा शायद आपने, ठीक है। राजस्थान की जो सबसे ऊंचा पर्वत है वो अरावलीज में गुरु शिखर चोटी है। नागालैंड में सारामाती चोटी है और मध्य प्रदेश में धूपगढ़ पे, ये भी सुनी होगी आई गेस आपने, धूपगढ़ चोटी, यानी इसका ऑप्शन डी हो जाएगा। अच्छे से करो इसको, ये फिर आएगा, ठीक है। इंडियन GEOGRAPHY में इस टाइप के क्वेश्चन बनेंगे, ये खाली एक क्वेश्चन नहीं है, चार ऑप्शन है तो ये चार क्वेश्चन भी बन सकते हैं। मतलब अगली बार इसी को निकाल लेगा कि बताओ भाई सारामाती चोटी कहाँ पे है, तो बताओगे नागालैंड, ठीक है। इस तरह से याद करना पड़ेगा आपको। छब्बीस कह रहा है एनटीपीसी की सिंगरौली स्थित जो इकाई के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह छत्तीसगढ़ राज्य के उत्तरी भाग में स्थित है, गलत। सिंगरौली की जो एनटीपीसी की शाखा है ये उत्तर प्रदेश में है। अड़तीस साल पहले ये सबसे पहले बनी थी, मतलब ये सबसे पुरानी इकाई है, तो जी हाँ ये सही है। मतलब ऑप्शन दो इसका सही है, पहला गलत है। अगर छत्तीसगढ़ की जगह उत्तर प्रदेश होता तो बिल्कुल सही है, ठीक है। तो यूपी की GEOGRAPHY से था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मेकोंग नदी के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो मेकोंग का उद्गम तिब्बत के पठार से होता है, तो जी बिल्कुल सही है ये। मेकोंग का डेल्टा दक्षिण कंबोडिया में स्थित है, ये गलत है, क्योंकि मेकोंग देखो China, Myanmar, Laos, Thailand, Cambodia से होते हुए वियतनाम में अपना डेल्टा बनाती है और साउथ चाइना सी में गिर जाती है, ठीक है। तो एग्जाम की GEOGRAPHY का एक एक चीज़ समझो, ठीक है। रिवर, मैप, मैप बहुत ज़रूरी है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सत्ताईस कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा कारण भारत के उत्तर पश्चिम भाग में शीत ऋतु में होने वाली वर्षा के लिए उत्तरदायी? मतलब जो सर्दियों में बारिश होती है ना, उसका कारण क्या है?
तो इसका कारण देखो, सुना होगा आपने वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, इंग्लिश में, हिंदी में इसको पश्चिमी विक्षोभ बोलते हैं, जो जनरेट मतलब इसका उद्गम होता है मेडिटेरेनियन सी से, ठीक है, वहाँ से उठता है ये, और नॉर्थ वेस्ट मतलब जम्मू कश्मीर, पंजाब, उत्तर प्रदेश कुछ एरियो में बारिश कराता है, क्योंकि अपने यहाँ जो मानसून एंटर करता है वो तो केरला में करता है भैया, है ना, सबसे पहले जो साउथ वेस्ट मानसून है जिसको दक्षिण पश्चिम मानसून कहते हैं, ठीक है, तो याद रखना सी हो जाएगा। अट्ठाईस कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा देश काला सागर के तट पर स्थित नहीं है? ठीक, तो भैया काला सागर बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, क्यों है? क्योंकि यूक्रेन से वॉर चल रही है, उससे भी बॉर्डर शेयर करता है। टर्की इजराइल से भी कट्टर दुश्मनी चल रही है, कंटिन्यू स्टेटमेंट आ रही है, तो इसका पहले ये मैप देखो। तो देखो ब्लैक सी के बॉर्डर याद कर लो अच्छे से, टर्की, जॉर्जिया, रशिया, क्रीमिया जो कि रशिया ने एनेक्स कर लिया था 2014 में, उस पर कब्जा, यूक्रेन, रोमेनिया, बुल्गारिया, ज़्यादा नहीं है, Turkey, Georgia, Russia, Ukraine, Romania, Bulgaria, बस छः बार, छः है, छः बार बोलो याद हो जाएगा, ठीक है। सी ऑफ एजॉव भी याद कर लो दोस्तों, बहुत न्यूज़ में है, पूछ लेगा किन दो देशों के बीच में है, तो रशिया और यूक्रेन के बीच में ये सी ऑफ एजॉव दिख रहा होगा आपको, ठीक है, इसको भी अच्छे से कर लो, इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ में है। एक काम और करना है, टर्की के बॉर्डर याद रखने हैं क्योंकि एग्जाम में पूछ सकता है, टर्की न्यूज़ में है। इसराइल के बॉर्डर याद रखने हैं, यूक्रेन के और रशिया के, भाई पढ़ना पड़ेगा मैप को अच्छे से अगर नंबर चाहिए। चलो क्वेश्चन बत्तीस, अगेन ये भी मैप बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। न्यू साउथ वेल्स कहाँ पे है कह रहा, तो न्यू साउथ वेल्स ये आपका सिडनी में है। कीसलैंड पूछ रहा है आपका, क्वींसलैंड सुना होगा आपने, ये बहुत ही फेमस शहर है ब्रिस्बेन का। विक्टोरिया ये मेलबर्न में है, और पश्चिम ऑस्ट्रेलिया जो है ये आपका पर्थ में है। मैप देख सकते हो, ये मैप आप अच्छे से, ऑस्ट्रेलिया का मैप है, अच्छे से इसको करो, ठीक है। मैप बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, मैप का मैं तरीका बताऊंगा आपको कुछ करने का, मतलब आप बीस दिन उसमें दोगे ना कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा, वो मैं बताता हूँ टाइम निकाल के आपको। अब उनतीस में कह रहा है कौन सी जनजाति कहाँ पाई जाती, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है। अलास्का में क्या कोरियाक पाई जाती हैं? नहीं, अलास्का ठंडा है, यहाँ एस्मीकोस पाई जाती है, हालांकि ठंडा जहाँ कोरियाक रहते हैं वो भी है। कोरियाक देखो साइबेरिया मतलब रशिया की तरफ एक ये जगह है कामचटका प्लेट पेनिनसुला, यहाँ पे कोरियाक जनजाति पाई जाती है, ठीक है। पुनाना जनजाति बोर्नियो में है, ये सही है। रुवाला अरब मरुस्थल, ये भी सही है। लैप्स स्वीडन तथा फिनलैंड, ये भी सही है। तो ये भी रट लो, याद कर लो, पूछ सकता है कि लैप्स जनजाति कहाँ पाई जाती है, ठीक है। टफ क्वेश्चन आते भाई GEOGRAPHY में, हल्की फुल्की नहीं, चलो, क्योंकि इसमें रिटर्न तो है नहीं, इसी में धुआं निकाल देता सारा। कार्बन क्रेडिट की अवधारणा कब उत्पन्न हुई? तो देखो कार्बन क्रेडिट ये उत्पन्न हुई क्योटो प्रोटोकॉल सुना होगा आपने वहाँ से। अब देखो क्योटो प्रोटोकॉल 1977 में ये आया था। अब कार्बन क्रेडिट पूछ ले अगर क्या होता है तो ये दोस्तों क्रेडिट कार्ड तो सुना होगा। क्रेडिट का मतलब क्या होता है? आया तो क्रेडिट, गया तो डेबिट। आपके पास आया कुछ मतलब आपको क्रेडिट मिला यानी पैसा मिला। ऐसे ही कार्बन क्रेडिट एक परमिट होता था। होता था क्या होता है कि आप को परमिशन है कि आप इतना ग्रीन हाउस गैस एमिशन कर सकते हो, मतलब वातावरण में इतने कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन थर्टी थ्री फिर से मैचिंग करने को कह रहा है कौन सा कब बना, ठीक। तो ललित कला अकादमी कब बनी? ललित कला अकादमी ये बनी आपकी 1954 में। संगीत नाटक अकेडमी ये बनी आपकी 1953 में। राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय ये 1959 में बनी। सांस्कृतिक संसाधन एवं प्रशिक्षण केंद्र ये 1979 में। तो इसके वन टू थ्री फोर सही है, ठीक है। तो जो सही लिखा है सामने वही सही था, ठीक है। तो ये कभी-कभी ऐसे ही ट्रिकी में आता है। चलिए चौंतीस कह रहे हैं निम्नलिखित बाघ अभ्यारण्य मतलब टाइगर रिजर्व में से कौन सा मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है? अमनगढ़ शुरुआती गलत हो गई। अमनगढ़ टाइगर रिजर्व जो है ये उत्तर प्रदेश में है, ठीक है, मध्य प्रदेश में नहीं है। बाकी बांधवगढ़, कान्हा, संजय दुबरी ये सही है। क्वेश्चन थर्टी एट कह रहा है हिमालय में जो त्रिशूल शिखर है, त्रिशूल शिखर पर्वत सुना होगा आपने, यह उत्तराखंड के बागेश्वर जिले में स्थित है, ये बिल्कुल सही है भाई। यह चोटी 7500 मीटर से भी अधिक ऊंची है, तो ये गलत है। 7120 मीटर इसकी हाइट है, ठीक है, तो ये याद रखना ये गलत है, ऑप्शन दो यानी ऑप्शन ए सही है। क्वेश्चन थर्टी फाइव कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा कोयला आधारित बिजली संयंत्र उत्तर प्रदेश में स्थित है? डारली पाली नहीं, डारली पाली तो उड़ीसा में है। दादरी सही है। सिंगरौली उत्तर प्रदेश में, ये भी सही है। विंध्याचल मध्य प्रदेश में, यानी ऑप्शन बी सही है इसका, दो और तीन, ठीक है। क्वेश्चन थर्टी नाइन कह रहा है पार्वती अर्गा जो रामसर स्थल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो पार्वती अर्गा ये जो है उत्तर प्रदेश के गोंडा जिले में स्थित है, बिल्कुल सही है। यह एक पक्षी अभ्यारण्य है, बिल्कुल, जैसे नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य, ये सब पक्षी अभ्यारण्य है, मतलब wild bird wild life sanctuary कह सकते हो, ठीक है, बर्ड सेंचुरी जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही है, यानी इसके दोनों ही ऑप्शन सही है। पार्वती अर्गा गोंडा में है, ठीक है। क्वेश्चन छत्तीस कह रहा है कौन से देश बाल्टिक सागर के तट पर स्थित नहीं है, ठीक है। तो देखो ऑप्शन देखने से पहले पहले मैप देखो। बाल्टिक सी ये है, इसकी कंट्रीज देखो, Sweden, Finland, Russia, Estonia, Latvia, Lithuania, Russia, Poland, Germany.
अच्छे से करो, ये भी मैं शॉर्ट्स में सब बताता हूँ, मैप ज़रूर देखो मेरे भाई, ठीक है। तो देख लो इसमें से आराम से कौन सी नहीं है। तो देखो कौन सी नहीं दिख रही है आपको, स्वीडन दिख रही है, नॉर्वे है क्या? नॉर्वे बिल्कुल नहीं है, नॉर्वे यहाँ कहीं दिख रहा है नहीं, तो नॉर्वे गलत हो जाएगा, ठीक है, यानी ऑप्शन डी हो गया इसका। क्वेश्चन सैंतीस कह रहा है पशु और उसकी नस्ल, गाय देवनी नस्ल ठीक सही है, बकरी बरबरी बकरी सुना होगा आपने, बुरबरी बकरी, भैंस भदवारी जितनी होती उतनी अच्छी होती है, भेड़ गिर गलत है, गिर भी गाय की ही नस्ल है, गिर किसकी है? गाय की ही नस्ल है, ठीक है, तो ऑप्शन डी गलत है। उन्नीस सौ चौहत्तर में प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र की स्थापना निम्नलिखित में से किस स्थान पर हुई थी? ठीक है, तो ये हुई थी आपकी पौंडीचेरी में। कहाँ पे हुई थी? पौंडीचेरी में। तो दोस्तों ये सब Geographies के ही क्वेश्चन है, एग्रीकल्चर का है ये देखिए, है ना, तो अच्छे से इसको करो। निम्नलिखित में से कौन सी नदी घाटी क्षेत्रफल में सबसे बड़ी है? तो देखो कावेरी, महानदी, नर्मदा, तापी। कावेरी तो बहुत ही छोटी है, महानदी ये जो है सबसे बड़ी है, ठीक है, महानदी बेसिन जो है ये सबसे बड़ी है क्षेत्रफल में। सो दोस्तों ये थे कुछ क्वेश्चन GEOGRAPHY के। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।